Geeta Bhagwan की जय। गीता भगवान कहते हैं, अगर तुमने गलती की है तो उसका परिणाम तुमको ही भोगना पड़ेगा। अगर तुमने परीक्षा में लिखने के लिए पढ़ाई नहीं करी है तो आपके अंक नहीं आएँगे, उसका परिणाम तो आप ही को मिलेगा। वो गलती किसकी है? वो आपकी है। अगर आप गलती करते हैं तो आप अपनी गलती का पश्चाताप भी तो आप ही करेंगे, उसका परिणाम भी तो आप ही को मिलेगा। कहते हैं कि तूने किया है तो तू भोग, मैं तो भोगाने वाला हूँ, भोगने वाला थोड़ी हूँ। मैं तो सबकी कलम चला चुका हूँ, लेकिन मैं शरीर के भोग के लिए अलग हूँ। भोगता शरीर ही है। जब तक हमारा शरीर चेतन रहता है तब तक ये दुख को भी भोगता है और ये सुख को भी भोगता है। पर ये इसका है कर्म, भोगे बिना तो छूटेगा नहीं। कर्म को भोगे बिना तो कोई छूट ही नहीं सकता है। जो कर्म किए हैं वो तो हमको भोगने ही पड़ेंगे, उसके बिना कोई छूटता ही नहीं है। जब तक हिसाब किताब पूरा नहीं होता है तब तक ये शरीर निरंतर भोगता ही रहता है। जब हिसाब पूरा पूरा होता है तब कहीं जाके पूरा होता है। जब तक हिसाब किताब नहीं होता तब तक तो हमें हमने जो कर्म किए हैं वो भोगने भोगने ही पड़े। जिस दिन हिसाब किताब हमारा पूरा हो जाता है उस दिन हमारा शरीर भी पूरा हो जाता है, हमें मुक्ति भी मिल जाती है। उसी दिन हमारे शरीर का पूरा हिसाब किताब पूरा हो जाता है। शरीर भी मेरा उसी दिन पूरा हो जाता है जब हम हिसाब किताब इस दुनिया से पूरा कर लेते हैं। और अगर चाहते हैं कि हम इसी जन्म में मुक्त हों तो हमें इस दुनिया दुनिया से बिल्कुल अपने को अलग करना चाहिए, दोबारा जन्म नहीं लेना पड़ेगा। और अगर हम शिकवा शिकायत करते रहेंगे तो जब हम कहते हैं कि भगवान ये काम तुमने बहुत ख़राब किया, तुम्हें ऐसा करना चाहिए, तुमने ये बहुत ख़राब किया, तो एक हम अपने लिए और कर्म को गिरा देते, एक कर्म हम अपना और ख़राब बना लेते हैं। अच्छा किया या बुरा किया आपकी गतमत है, आप जानो, जैसा करते हो प्रभु वो बहुत अच्छा है, हमें उससे कोई शिकवा शिकायत नहीं करनी चाहिए। तुम्हारी गतिमत तुम ही जानो। जैसे नानक बोलते साहब बोलते हैं कि मैं तुम्हारी गतिमत को जानता हूँ। नानक जी कहते हैं अगर अपनी गतिमती जानते हो तो तुम ही जानो, जान लो, मैं क्या करूँ, मैं तो सौंप दिया अब जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में है, जीत तुम्हारे हाथों में और हार तुम्हारे हाथों में। जब सब कुछ ईश्वर के हाथों में ही दे दिया है तो अब मुझे क्या करना, अब मुझे कुछ करने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। इसीलिए जो हमारे ब्रह्म हैं, हमारे ब्रह्म ज्ञानी हैं, तो जिसका कर्म उसको दे देते हैं। आग का कर्म आग को देते हैं कि तुम अपना कर्म करो, देखो और इसकी जीविका चलाओ। पैर का कर्म पैर को देते हैं कि तुम जिसको पैर दिए हैं, कहते ये पैर से चले, इसके पैरों को चलाओ। हाथ का कर्म हाथ से करने को दे देते। मुंह का कर्म बोलना, उससे हमें अच्छी वाणी बोलना चाहिए। मुंह का कर्म मुंह को, हाथ का हाथ को, पैर का पैर से, पेट का पेट के, जिसका जो कर्म है उसका ब्रह्मज्ञानी हमारे जो है वो काम उसको पहले ही दे देते, जन्म के पहले ही उसको बता देते हैं कि तुम्हें क्या करना, हमने तुम्हें आँख, हाथ, दांत, पैर, कान, पेट किस लिए दिया, तेरा ये कर्म है, तू दुनिया में जाएगा तो इस तरह से इसका कर्म पूरा करेगा। फिर सारी इंद्रियां अपने अपने कर्मों में, अपने अपने काम में व्यस्त मस्त अपना कार्य किया करती। जो जिसकी इंद्रिय है वो अपना कार्य अपने आप स्वयं करती रहती है।
केवल चुंबक की जो सत्ता है उससे ही लोहे में हलचल है। चुंबक की जो सत्ता होती उसी में हलचल होता, वो उसको खींच लेता है। ना चुंबक कुछ करता है और ना ही लोहा कुछ करता है, परंतु चुंबक शक्तिशाली है और लोहा उसके इशारे से इसीलिए वो दौड़ता खींचा चला आता। चुंबक में ऐसी शक्ति है, इतना शक्तिशाली है कि वो जैसे ही थोड़ी दूर रखा जाता लोहे के और वो लोहे को पकड़ के खींच लेता है। जैसे कि कोई लोहा या पतली सुई रख दो, भारी चीज़ होगी तो वो खींच लेगा, पतली चीज़ होगी वो दूर से आ नहीं पाती तो वो नाचती रहती, हिलती जुलती रहती। अगर हम सुई रखते हैं तो चुंबक से वो हिलती जुलती रहती है। इसलिए क्या होता है कि चुंबक अपनी शक्ति से उसको हिलाता जुलाता दौड़ाता रहता है। वो चुंबक की शक्ति से ही दौड़ता रहता है, ना कि, कि चुंबक उसको दौड़ाता। वो चुंबक की शक्ति ही उसको खींचती है, चुंबक खुद नहीं जाता खींचने, उसकी जो ताकत है, उसकी शक्ति है, वो उसको खींचती रहती है। केवल उसके प्रेजेंस से ही उसमें चुंबक में शक्ति उत्पन्न होती है। और सूर्य से जैसे फूल, कुछ फूल हैं नाइट खिलते हैं, बाकी जैसे ही सूर्य की किरणें शुरू होती हैं बहुत सारे ऐसे फूल हैं जो खिलना शुरू हो जाते हैं, सूरज की किरणों से ही खिलना शुरू हो जाते हैं। सेवन ओ क्लॉक फूल ले लीजिए। सेवन ओ क्लॉक फूल किसको कहते हैं? सूरजमुखी के फूल को। वो सुबह सात बजे जैसे ही सूरज की किरणें पड़ती हैं वो खिलना शुरू कर देता है और जैसे ही सूर्य अस्त होता है उसकी पंखुड़ियाँ दोबारा से बंद हो जाती हैं, इसीलिए उसका नाम है सूरजमुखी। और उसको हम सेवन ओ क्लॉक भी बोलते हैं, सूरजमुखी या सेवन ओ क्लॉक। गमले को किसी भी तरफ रखिए या या धरती में लगा हुआ फूल पेड़ किसी भी तरफ उसकी डाले हो, लेकिन जब उसका फूल खिलेगा तो वो सूरज की तरफ ही मुँह करके खिलेगा, इसीलिए उसका नाम सेवन ओ क्लॉक या सूरजमुखी है। परंतु सूरज तो ये कहता नहीं है कि तू मेरे सामने मुँह करके खिल, परंतु सूरजमुखी का अपने का इतना वो है कि वो जिधर जिधर सूरज मुड़ता है दिन ढलते ढलते उधर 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 उस फूल का मुख घूमता जाता, वो फूल अपने का मुख अपने आप उस तरफ सूरज की तरफ घूमता चला जाता है। सुबह को आप देखोगे तो उसका मुँह पूरब की तरफ होगा, शाम को सूर्य पश्चिम में अस्त होता है, इसलिए शाम को सूरजमुखी का फूल जब बंद आप देखोगे तो आपको पश्चिम की तरफ दिखाई देगा। ये प्रकृति का खेल है, ना ही सूरजमुखी कुछ कर रहा कर रहा कहा जाए कि सूरज कर रहा है, ये तो एक प्रकृति का खेल है। ये दोनों नहीं कर रहे हैं, ना सूरज कुछ कर रहा ना सूरजमुखी कर रहा, क्योंकि पेड़ तो हमारे ही पास लगा हुआ है। पर ये ऑटोमेटिक एक प्रोसेस है जो होता ही रहता है। भगवान ने जो क्रिया बनाई है वो अपने आप से होती ही होती है। जैसे जैसे ऑटोमेटिक तरह से पूरी प्रकृति अपने आप चलती रहती है, उसी तरह से हमारी बॉडी, हमारा शरीर भी ऑटोमेटिक पूरा कार्य करता रहता है और हमारा शरीर चलता रहता है।
लेकिन मैं कुछ भी करने वाला उसमें नहीं हूँ कि मैं कर रहा हूँ, मैं चल रहा हूँ, मैं उसमें कुछ भी नहीं करता हूँ, प्रकृति अपने आप चलाती रहती। कि हम सूरजमुखी के गमले को घुमाते हैं और सूरजमुखी घूमता है, तब ये पूरब पश्चिम होता है। तो अगर हम, हमारे कहने से ऐसा है कि हम पूरब की तरफ रख देते खिलता है, पश्चिम की तरफ रख देते हैं तो बंद होता है, और हम बॉडी को चलाते हैं तो चलती है, नहीं चलाते तो नहीं चलती। अगर हम ऐसा कहते हैं तो हम किसी और गमले को पश्चिम सुबह पूरब की तरफ उसका मुँह फूल का घुमा कर देखें, शाम को पश्चिम, ऐसा हम नहीं कर सकते हैं। या जो नहीं चल सक रहा है उस प्राणी को हम चला कर दिखाएँ तो हम कहें हम स्वयं चलाते हैं। नहीं, भगवान ने प्रकृति बना रखी है, प्रकृति की देन है कि बॉडी अपने आप चलती है, हर क्रिया अपने आप होती रहती है। जैसे ये वाइब्रेशन से संबंध है, उसी प्रकार यदि कि सत्संग से, किसी गुरु से, अच्छे गुरु से, सत्संग से हम जुड़ जाते हैं तो उससे हम अपने विचारों में, अपने रहन सहन के ढंग में या अपनी आदतों में काफ़ी बदलाव ला सकते हैं। इसीलिए कहते हैं कि हमें सत्संग की में जाना चाहिए। अगर हम हम टाइम निकाल कर हमें सत्संग और अच्छी जगह मंदिरों में, सत्संग में कहीं ना कहीं अच्छी जगह पर हमें अवश्य जाना चाहिए। और अगर सत्संग में किसी गुरु से हम जुड़ जाते हैं तो उस गुरु के माध्यम से हम अपने काफ़ी बदलाव ला सकते हैं। जैसे मान लीजिए किसी क्लास में सौ बच्चे हैं, टीचर तो सब सौ बच्चों को, सौ बच्चों को एक ही जैसा क्लास में पढ़ाती है, पर उसमें से सारे बच्चे तो फर्स्ट नहीं आते हैं। सबको फर्स्ट आना, सबको अपने अपने लिए स्टडी करनी है। जो जितनी स्टडी करता है वो उतने नंबर लाता है। लेकिन टीचर तो सबको एक जैसा पढ़ाता है, कोई फर्स्ट आता है, कोई सेकंड आता है, कोई थर्ड आता है। वो अपनी अपनी स्टडी के का फल का नतीजा है कि मैंने कितनी स्टडी करी। जो जितनी स्टडी करेगा उतना ही अंक तो लाएगा। इसी तरह से गुरु में जुड़कर, गुरु से रुझान होने पर या सत्संग को सुनने से जो जितना ग्रहण करेगा वो उतना ही तो उसको लाभ मिलेगा। जितना जैसा जुड़ेगा, गुरु से लगाव रखेगा, प्रभु से लगाव रखेगा, उसको उतना ही मुक्ति मिलेगी, उतने ही उसके रास्ते खुलेंगे गुरु से जुड़ने के, या उतना ही उसको ज्ञान की प्राप्ति होगी। पर ऐसा नहीं है कि जो बिल्कुल पढ़ता नहीं है, लद्दड़ है, फेल हो गया है, नहीं पास हुआ है तो वो पास नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है। वो फिर स्टडी करे, एक साल जम के फिर स्टडी करे, हो सकता है अगले साल वो फर्स्ट आ जाए, क्योंकि उसके दिमाग में ये सेटिंग हो गई है कि मैं फेल हो गया हूँ। तो उस इस, इस उस सेटिंग से वो इतनी मेहनत करने की कोशिश करेगा कि नेक्स्ट वर्क ईयर मैं फर्स्ट आऊँ। तो हो सकता है उसकी स्टडी का फल उसको नतीजा ऐसा मिले कि वो नेक्स्ट ईयर वो फर्स्ट आ जाए। ये बिल्कुल भी नहीं है कि थर्ड आने वाला या ना पढ़ने वाला बच्चा कभी फर्स्ट नहीं आ सकता, क्योंकि जब उसको अनुभव हो जाता है कि मेरे ऐसा करने से मुझे ऐसा नतीजा मिला है, तो अगले साल वो बहुत ज़्यादा मेहनत कर सकता है। जब वो बहुत ज़्यादा मेहनत करेगा तो वो फर्स्ट आ सकता है। इसीलिए गीता भगवान ने ये बोला है कि जो अभी तक नहीं जुड़ा है अब वो जुड़ जाए, मुक्ति का द्वार खोल ले। Geeta Bhagwan कहते हैं कि जो काम एक व्यक्ति कर सकता है वो काम हर व्यक्ति कर सकता है, परंतु कब? जब वो चाहे। जब वो चाहेगा तो वो काम हर व्यक्ति कर सकता है, क्योंकि वही हाथ पैर, वही बुद्धि, वही क्रिया प्रभु ने सबको दी है। अगर एक व्यक्ति कर, कर सकता है, एक व्यक्ति वैष्णो देवी की चढ़ाई कर सकता है, तो उसके देखी देखा कितने लोग वैष्णो देवी की चढ़ाई कर जाते हैं। एक को देख के थकान महसूस करते नहीं, ये चढ़ गया मैं भी चढ़ जाऊँगा, वो चढ़ गया मैं भी चढ़ जाऊँगा। उसी तरह से अगर एक व्यक्ति जो कार्य करता है सब कर सकते हैं, तो एक व्यक्ति गुरु में लगा लगा के आगे बढ़ता है तो हर उसको देख देख के बहुत से व्यक्ति, बहुत सी से लोग जुड़ सकते हैं और इसका लाभ सत्संग का उठा सकते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हम भगवान से जुड़े, भगवान से मिले, तो हम अगर अपना मन सच्चा रखते हैं तो भगवान हमें एक मिनट में मिल जाते हैं। जैसे इनको तुलसीदास जी को मिले थे। जब कुएँ में तुलसीदास जी थे तो ये कृष्ण भगवान ने सोचा कि अब इनसे हम हाथ, तुलसीदास जी के रोज़ मंदिर में कपड़े बदलते, ये भगवान के कपड़े बदलते थे पुजारी जी, तो तुलसीदास जी जाते थे, कहते थे अरे भगवान आज हरे रंग के कपड़े में बहुत अच्छे लग रहे हो, अरे भगवान आज नीले रंग के कपड़े में बहुत अच्छे लग रहे हो, आज पीले रंग के, रोज़ ही ऐसे कहें। तो पुजारी जी सोचे कि तुलसीदास जी तो अंधे हैं, मगर ये कैसे ये सब जान जाते हैं। तो और अपने भजन सुनाए, वहीं अपनी दिनचर्या करके अपना जीवन यापन करते थे। तो एक दिन सबने सोचा कि इनको हम कुएँ में डाल देंगे, तो देखिए अभी कल ये कैसे आई हैं, तो कुएँ में उनका गिराए दिए। जब कुएँ में डाल दिए तो अब अब तो उसके अंदर वो तो कृष्ण के अनन्य भक्त थे, वहाँ कृष्ण कृष्ण बैठे करें। तो कृष्ण भगवान ने देखा कि हमारे हमारा भक्त कुएँ में पड़ा है। उन्होंने हाथ बढ़ाया और सुदा ये तुलसीदास जी बाहर आ गए। जब तुलसीदास जी बाहर आ गए, अब ऊपर आ गए तो तो ये कृष्ण भगवान हाथ छुड़ाने लगे। तो तुलसीदास जी ने कहा कि हाथ छुड़ा के कहे जा रहे तुम कौन हो? तो कृष्ण भगवान कुछ नहीं बोले। तो तुलसीदास ने उस पर कहा, हाथ छुड़ाए जात हो निर्बल जान के मोहे, हृदय से जब जाओगे जान जाऊंगा तो है। मतलब वो हाथ, उनको तो मालूम था कि मुझे बचाने कौन आएगा, मुझे बचाने सिर्फ और सिर्फ मेरे सांवरिया कृष्ण कन्हैया आएंगे, जिनको मैं रोज़ जाके बैठता हूँ, जिनके मैं का मैं गुणगान करता हूँ। तो भगवान समझ गए कि इसने हमें पहचान लिया है। उसने बोला कि मैंने तो तुमको हाथों से टच करते ही पहचान लिया। तुलसीदास बोले कि अरे तुम जा रहे हो छुड़ा के, अब हमारे हृदय से तो नहीं गए हो। तब तो श्री कृष्ण जी ने तुलसीदास को तुरंत दर्शन दिए। तो उन उनको दिखाई दिया कि हाँ कृष्ण भगवान। उसी तरह से यदि हम भगवान को पाना चाहते हैं तो हम भगवान को सच्चे हृदय और सच्चे मन से पाने की कोशिश करें। बोलो Geeta Bhagwan की जय। जय गीता भगवान। बोलो बांके बिहारी कृष्ण मुरारी की जय, Geeta Bhagwan की जय।